प्रांगण में विद्यार्थियों को सदैव संस्कारित करने वाले और शिक्षा के मार्ग पर अनवरत रूप से आगे बढ़ाने वाले ऐसे सभी गुरुजनों को मैं सादर प्रणाम करती हूँ। इस कार्यक्रम में इस मंच पर विराजमान हमारे जिला के सम्मान्य जिलाध्यक्ष जी श्री बलवान सिंह यादव जी, इस मंच पर यहाँ विराजमान भारतीय जनता पार्टी के इस संगठन के सभी पदाधिकारी, बड़े भाई हमारे गुरुजी शिवचरण जी, अभी आप ही के बीच में अपना उद्बोधन दे रहे हमारे जिले के महामंत्री बड़े भाई साहब उम्मेद भाया जी, आ, भाई साहब महासिंह चौधरी जी, शीला चौधरी जी, हमारे इस मंच पर यहाँ जितने भी भारतीय जनता पार्टी के कर्मठ और निष्ठावान कार्यकर्ता जो बैठे हैं, आप सभी को सामने बैठे हुए हमें संस्कारित करने वाले बुजुर्गजन और मातृशक्ति और युवा साथियों, आप सभी को तहे दिल से मेरा सादर प्रणाम। मैं मेरे छोटे भाई नितिन को तहे दिल से हार्दिक शुभकामनाएं देती हूँ कि इस राठ की धरा पर एक ऐसा संगठन जो समाज और राष्ट्र के लिए सदैव छात्र हितों के लिए संघर्षरत रहता है, ए बी वी पी, लंबे समय बाद में इस राठ की धरा पर आप सबके सहयोग से नितिन जी यहाँ के प्रेसिडेंट बने हैं और इस प्रेसिडेंट के इस शपथ ग्रहण समारोह में मैं उनको तहे दिल से शुभकामनाएं देती हूँ और अपेक्षा रखती हूँ कि सदैव हर मंच पर, क्योंकि विद्यार्थी परिषद एकमात्र ऐसा विश्व का सबसे बड़ा संगठन है जो हमेशा छात्र हितों के लिए संघर्ष करता है, जो राष्ट्र सर्वोपरि की भावना को रखते हुए आगे बढ़ता है। जब देश आजाद हुआ जुलाई उन्नीस सौ उनचास में ए बी वी पी की स्थापना हुई और तब से लेके आज तक एकमात्र ऐसा संगठन है जो सदैव छात्र हितों के लिए, विद्यार्थियों को आगे बढ़ाने के लिए, राष्ट्र की एकजुटता के लिए और इस भारत देश को आगे बढ़ाने के लिए सदैव एक भाव से, संगठित भाव से निरंतर ये संगठन आगे बढ़ रहा है। मैं आपसे कहना चाहूंगी कि आज भारत देश युवाओं की भूमि है, युवा इस देश की नींव है और युवा जब तक सशक्त मजबूत नहीं होगा, युवा जब तक समाज और राष्ट्र का बीड़ा अपने कंधों पर नहीं लेगा, तब तक इस भारत देश को उन्नति की बुलंदियों में पहुंचाने में हम सबके सहयोग की निरंतर आवश्यकता पड़ती रहेगी। आप सबको सोचना होगा कि आज हम आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं और आज़ादी के इस अमृत महोत्सव पर जो भारत देश एक समय सोने की चिड़िया था, भारत देश विश्वगुरु था। आने वाले पच्चीस सालों में, इस अमृत काल में हम सबको एकजुटता से भारत राष्ट्र के लिए काम करना है, एक भाव श्रेष्ठ भाव से भारत देश के लिए काम करना है और इस काम में आप सबको उतनी ही सहयोगिता देनी है जितना एक सामान्य कार्यकर्ता की होती है, एक सामान्य नागरिक की होती है। हम सब देश के कर्णधार हैं। और मैं आपसे कहना चाहूँगी इसी बात पर अठारह सौ बयासी में एक उपन्यास आया था आनंद मठ, बंकिम चंद्र चटर्जी ने वो उपन्यास लिखा था। उस उपन्यास का मूल था, उस उपन्यास का सार था कि उस उपन्यास में देश की मातृभूमि भारत माता के लिए प्रत्येक नागरिक, प्रत्येक युवक अपने आप को भारत की संतान मानते हुए देश की आज़ादी के लिए, स्वतंत्रता संग्राम के लिए पल पल आगे बढ़ा और हर बार ये कहता था कि मैं भारत की संतान हूँ और इस भारत माता की रक्षा करना मेरा कर्म है, मेरा कर्तव्य है, मेरा धर्म है। और एक दिन उस आनंद मठ ने जब जन जन तक, उसमें एक गीत है वंदे मातरम, जब वंदे मातरम जन जन तक पहुंचा तो वो जन जन के कंठधार बन गया। और जब जन जन का कंठधार बना तो उस समय अंग्रेजों की रातों की नींद उड़ गई और उस ब्रिटिश समय में, ब्रिटिश काल में हमारे वंदे मातरम गीत पर प्रतिबंध लगाया गया। लेकिन इस छात्र शक्ति ने, इस युवा शक्ति ने, इस राष्ट्र की नींव ने, इस राष्ट्र की शक्ति ने एक ऐसी अलख जगाई और युवाओं की इसी अलख ने, भारत माता की इन्हीं संतानों ने मातृभूमि के जयकारे लगाते हुए हमारी देश की आज़ादी तक एक अथक संगठित प्रयास किया और भारत देश आज़ाद हुआ। आज सत्तर साल हो गए देश को आज़ाद हुए, लेकिन सत्तर सालों में आज भी हम गरीबी, बिजली, पानी, सड़कों के लिए तरस रहे हैं। अच्छे और समृद्ध राष्ट्र की खुशहाली के लिए एकजुटता से सबको मिलकर काम करना होगा। अच्छे लोगों की एक टीम बनानी होगी। आज हमें गांव में युवाओं की ऐसी टोलियां चाहिए, ऐसे युवाओं का हमें साथ चाहिए जो क्षेत्र, समाज और राष्ट्र के लिए काम कर सके। ऐसे युवाओं के साथ और सहयोग से निश्चित रूप से ये क्षेत्र भी खुशहाली की तरफ बढ़ेगा, निश्चित रूप से ये भारत देश भी प्रगति के नए कीर्तिमान स्थापित करेगा। तो हमें आने वाले इस अमृत काल में एकजुटता के साथ, एक भाव के साथ काम करना है। अगर आज एक सबसे बड़ी समस्या है, चाहे वो क्षेत्र की हो चाहे वो देश की हो, सबसे बड़ी समस्या है युवा क्राइम। हमारे बच्चे शिक्षा के इन मंदिरों में शिक्षित हो रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन ये क्राइम कहाँ से आया है? आप सबको हमें सामाजिक समस्याओं पर चिंतन करना होगा और हम ही वो लोग हैं जब सामाजिक समस्याओं पर चिंतन करेंगे। ये बच्चे आपके परिवार का हिस्सा है, आपको सोचना होगा, चिंतन करना होगा, मंथन करना होगा। अगर इस राठ क्षेत्र से हमने युवा क्राइम को समय रहते हुए नहीं रोका तो आने वाले समय में हमारी इस राठ की धरा पर हमारी माताओं की कोख उजड़ती हुई हम देखेंगे। आप सबको एक आग्रह, विशेष आग्रह करती हूँ इस छात्र शपथ ग्रहण समारोह में इन मेरे छोटे भाइयों से आग्रह करती हूँ कि आप परिवार की नींव हैं, आप ही समाज की नींव हैं, आप ही राष्ट्र की नींव हैं। युवाओं को एकजुटता से आगे बढ़ाने के लिए हर उस बच्चे को माता पिता को पूछना होगा वो कहाँ जाता है, क्या करके आता है, किसके साथ रहता है। जहाँ भी हमारे बच्चे अगर नशे की प्रवृत्ति की तरफ आगे बढ़ रहे हैं तो हमें समय रहते हुए सबको मिलकर रोकना होगा। और जो आग्रह बेटियों से किया जाता है, जो प्रतिबंध बेटियों पर लगाए जाते हैं, अगर उसी तरह से माता पिता अपने बेटों से पूछने लग जाएं कि कहाँ गए थे और ये सब कहाँ से करके आए हो और इसका पैसा कहाँ से आया है, जिस दिन पिता ने ये पूछ लिया, इस राठ क्षेत्र के क्राइम को रोकने में हम सब सफल हो पाएंगे। आप सबसे विशेष आग्रह करती हूँ, खुशहाली भी होगी, समृद्धि भी होगी, लेकिन क्षेत्र को बचाना भी अपना नैतिक दायित्व है, अपना नैतिक कर्तव्य है। और मैं उन इन युवाओं से भी कहना चाहूँगी, एक भाव श्रेष्ठ के भाव के साथ सबको मिलकर आगे बढ़ना है। आज इसी देश में हम हर रोज घटनाएं पढ़ते हैं, हमारे जो नए विषय हैं, चाहे वो लव जिहाद हो, चाहे धर्मांतरण का हो, ऐसे विषयों के लिए हमें सजगता रखनी होगी। आज एक समुदाय विशेष के लोग भारत में, भारत देश के अंदर कुछ ऐसे विषय लाकर हर बार आतंकवाद की चोट को तो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने रोक दिया, लेकिन कुछ इन नए विषयों के माध्यम से पूरे देश में एक जिहाद का जहर फैला रहे हैं। उस जिहाद के जहर को इस युवा शक्ति को रोकना होगा। जब जे एन यू में ऐसे छात्र शक्ति के द्वारा ही देश विरोधी ताकतों के द्वारा देश विरोधी नारे लगाए जाते हैं, तो ये ए बी वी पी का संगठन ही खड़ा होता है, हर गांव-गांव, ढाणी ढाणी, हर कॉलेज संस्थान में अलग जगाता है कि ये भारत देश हमारा है और ये भारत देश की भूमि, इसके लिए ये युवा तन मन धन से अर्पित है। तो आज मेरे युवा भाइयों के साथ, मेरी बहनों के साथ और मेरे क्षेत्रवासियों के साथ ये बहन जहां जिस मंच पर आपके काम आ सकती है, आधी रात को भी समाज राष्ट्र के लिए आप याद करेंगे तो आपकी बहन खड़ी मिलेगी। हर बार मैंने हर एक संगठन की सहयोगी भूमिका मैंने निभाई है। मैं भी एक शिक्षण संस्थान चलाती हूँ, जब भी मुझे याद किया जाता है मैं आपके बीच में उपस्थित रहती हूँ और ये युवा मुझसे भी जुड़ा हुआ है। आप ही के क्षेत्र की बेटियां मेरे पास पढ़ती है, आप ही के बेटे मेरे पास पढ़ते हैं। एक शिक्षक के रूप में, एक गुरु के रूप में मैंने सदा प्रयास किया है कि इस युवा शक्ति को संस्कारित करना और अच्छी शिक्षा देना हमारा नैतिक कर्तव्य है। और समाज और परिवार के लिए सबसे अगर मूलभूत जो बेस है वो ये है शिक्षा और स्वास्थ्य। जब शिक्षा और स्वास्थ्य अच्छा होगा तो निश्चित रूप से परिवार भी उन्नति करेगा, समाज भी उन्नति करेगा और राष्ट्र भी उन्नति करेगा। तो एक भाव श्रेष्ठ भाव के साथ हम सबको मिलकर कार्य करना है, एकजुटता से कार्य करना है, आगे बढ़ना है। आप सबने यहाँ बुलाया और एक ऐतिहासिक कार्यक्रम आज इस शिक्षा के प्रांगण में हो रहा है। इन आयोजकों को, मेरे यहाँ गुरुजन बैठे हुए हैं, मैंने आते ही सबको प्रणाम किया और सबसे आशीर्वाद भी लिया और आप सबसे भी आशीर्वाद लेते हुए यही कहना चाहूँगी कि जो राष्ट्र के लिए तन मन धन से समर्पित है, उन लोगों के साथ हमें एकजुटता से एक साथ आगे बढ़ना है। यहाँ अवसर दिया युवाओं के लिए दो लाइनें कहूँगी, दो पंक्तियों से अपनी बात को समाप्ति कर दूंगी। विकल्प मिलेंगे बहुत, विकल्प मिलेंगे बहुत मार्ग से भटकाने के लिए, मंजिल संकल्प एक ही काफी है, संकल्प एक ही काफी है मंजिल तक जाने के लिए। जय हिंद, जय भारत।